नमस्कार दोस्तों, मैं परम आपका दोस्त। गाइस, आज का वीडियो काफ़ी शानदार रहने वाला है बिकॉज आज के वीडियो में हमारे पास परमानेंट डब्ल्यू एफ एच की, यानी कि अगर आपके पास में ये स्किल हैं, अगर आप इस फील्ड से बिलोंग करते हो तो आप यहाँ पर अप्लाई करना बिल्कुल मत भूलिएगा। जी हाँ दोस्तों, बस आप मुझे पाँच मिनट दे दीजिए, give me five minutes only. क्या पता आपके ये पाँच मिनट आपके अगले पाँच साल इंप्रूव कर। So guys, do not skip this video. बस आप समझ लीजिए कंपनी आपसे क्या चाहती है, कंपनी की प्रोफाइल क्या है और आपका पैकेज लोकेशंस क्या क्या होने वाला है, राइट। लोकेशन इसलिए कि लोकेशन कहां पर ये कंपनी सिचुएटेड है, बाकी आपने काम घर से ही करना है। सो गाइस, एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा जो भी आपके आसपास हैं जो इस तरह की जॉब सर्च कर रहे हैं, ठीक है। और आपको अच्छा लगे तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, शेयर ज़रूर कर दीजिएगा एंड बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर देना ताकि आपसे कोई अगली जॉब की नोटिफिकेशन मिस ना हो। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, जो कंसल्टेंसी आपको हायर कर रही है उसका नाम है टेक्नो टॉयज। आप गूगल पर जाएंगे, सर्च करेंगे तो कंसल्टेंसी काफ़ी अच्छी है, फ्री कंसल्टेंसी है, कोई भी पेड नहीं है कि आपसे कोई पैसा लेगी या कुछ करेगी, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। आगे बात करते हैं आपकी पोस्ट के बारे में, वो है आपकी HR recruiter. बहुत ही अच्छी जॉब है। अगर आपने B A, B S C, B com, M com कुछ भी किया है, आपको एचआर की जॉब यहाँ पर मिल जाएगी, ठीक है। ऐसा मैंडेटरी नहीं है कि आपने एमबीए किया हो या बीबीए किया हो, डजेंट मैटर, बस आपको थोड़ी बहुत नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। इसके लिए उनका जेडी यानी जॉब डिस्क्रिप्शन क्या क्या वो लोग मांग रहे हैं। पहली चीज़, आपके पास में एक्सेलेंट कम्युनिकेशन स्किल्स होना चाहिए, यानी कि आपकी इंग्लिश में अच्छी कमांड हो, आप इंग्लिश में अच्छे से बात कर पाएँ, और एक्सेल में आपकी कमांड गुड, यानी गुड मांगा, एक्सेलेंट नहीं, गुड यानी अगर थोड़ा बहुत भी एक्सेल आता है आपको तो चलेगा। इसके अलावा क्लाइंट मैनेजमेंट स्किल्स, यानी कि कोई भी क्लाइंट जब कंपनी में विजिट करने आए तो आप उनको अच्छे से मैनेज कर पाओ, उनको अच्छे से कम्युनिकेट कर पाओ, उनको अच्छे से गाइड कर पाओ, ठीक है। एंड इसके अलावा आपका डेटा मैनेजमेंट, अगर आपको कोई डेटा दिया गया है पिछला पुराना चार पाँच साल का या करंट का, तो डेटा को अच्छे से मैनेज करो, अच्छे से स्टोर करो, डेटा लॉस्ट ना हो, ये सारी चीज़ें आपको मैनेज करनी होंगी, ठीक है। टारगेट ओरिएंटेड रहेगा, टारगेट आपका बहुत ही कम है, ऐसा नहीं कि आपने कॉल करके सेल्स करनी है या कोई प्रोडक्ट बेचना है, ऐसा नहीं है। एज ए recruiter आपने यहाँ पर एम्प्लॉयज़ को हायर करना है, कंपनी को एम्प्लॉय प्रोवाइड कराने हैं, ठीक है। तो ये बेसिक सी स्किल्स आपके अंदर होना चाहिए और मैं समझता हूँ कि शायद आप ये गेन कर लेंगे। इसके अलावा एक्सपीरियंस, एक्सपीरियंस आपको सेम फील्ड में नहीं मांग रहे, यानी कि आपको एचआर या एचआर एग्जीक्यूटिव या रिक्रूटर, ऐसा नहीं। ये इन्होंने कहा है कि बीपीओ इंडस्ट्री में आपका कम से कम एक साल का एक्सपीरियंस हो। वो क्यों? इसलिए कि उनको चाहिए थोड़ी you know excellent skills.
ठीक है, इंग्लिश में कमांड अच्छी। तो अगर आप बीपीओ में काम करके आ रहे हैं तो बीपीओज में क्या होता है कि जब कॉल सेंटर में लोग काम करते हैं तो ऑब्वियसली उनकी इंग्लिश इंप्रूव हो जाती है, तो इसलिए उन्होंने बीपीओ का एक्सपीरियंस काउंट किया यहाँ पर, राइट। अब इसके अलावा लोकेशंस आपके क्या क्या हैं? लोकेशंस आपके तीन हैं, आपका मोहाली, बेंगलोर एंड मुंबई, तीन लोकेशंस पर यह कंपनी सिचुएटेड है। आपका घर से ही काम रहेगा, नो डाउट, आपका घर से ही आपका इंटरव्यू हो जाएगा, घर पर ही आपकी you know सारे टेस्टिंग्स हो जाएंगी और घर पर ही आपको जो किट है, लैपटॉप, वाईफाई, ब्रॉडबैंड जो भी है कंपनी प्रोवाइड कराएगी, वो सारा आपको घर पर ही मिल जाएगा, राइट। तो कंपनी आपको बहुत अच्छा ऑफर दे रही है, तो उसमें अप्लाई करना बिल्कुल ना भूलिएगा। सेकेंड थिंग, आप अगर मोहाली, इंदौर, मुंबई से बिलोंग करते हैं तो आपको प्रेफरेंस दिया जाएगा। बाकी अगर अदर किसी सिटी या लोकेशन से हैं आप तो आपका हो जाएगा नो डाउट। चलिए अब जान लेते हैं आपको सैलरी क्या मिलने वाली है। सैलरी के अलावा और क्या-क्या बेनिफिट्स आपको यहाँ मिलेंगे। देखो, इन हैंड सैलरी आपकी यहाँ बीस हज़ार, ट्वेंटी थाउजेंड सैलरी आपकी इन हैंड रहेगी और आपका Incentives भी रहेंगे, यानी कि आपको Incentives भी कमाने का मौका मिलेगा। अब जान लेते हैं कि आपने अप्लाई कैसे करना है। अप्लाई करने के लिए मैं आपको यहाँ पर Simran कौर जो एचआर है उनका मेल आईडी और उनका WhatsApp नंबर दोनों प्रोवाइड करा दे रहा हूँ। डिस्क्रिप्शन में सारा जेडी मिल जाएगा आपको, जो मैंने अभी बताया आपको, वो भी आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो इनके WhatsApp नंबर पर आपने अपना पीडीएफ फॉर्मेट में अपडेटेड रिज्यूमे सेंड करना है, ठीक है। रिज्यूमे में अब तक की डिटेल्स आपकी मेंशन होनी चाहिए, एक्सपीरियंस है, अदर स्किल्स है, आपका कोई टेक्निकल स्किल है, वो सारा मेंशन कर दीजिएगा, ठीक है। इनकी ओर से आपको रिप्लाई आ जाएगा कि आपने आगे प्रोसीड कैसे करना है, किस तरह से आपके इंटरव्यूज, आपके टेस्टिंग्स रहने वाली है। और डेली Jobs की अपडेट पाने के लिए आप हमें Telegram पर या WhatsApp पर दोनों जगह फॉलो कर सकते हैं, जो आपको इजी प्लेटफॉर्म लगे। बाकी गाइस, आप ये वाला वीडियो शेयर कर सकते हैं जो लोग WFH की जॉब देख रहे हैं या फिर जिनके पास ये स्किल है, ठीक है। सो गाइस, वीडियो करूंगा यहीं एंड अप, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे किसी ताज़ा जॉब अपडेट के साथ में। तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much.